एस्टिमेट तैयार किया है और अब एक नए स्वरूप वाले डिज़ाइन की तैयारी की जा रही है। नगर परिषद ने इसके लिए लोक निर्माण विभाग के आर्किटेक्ट विंग और आईआईटी से मदद मांगी है। आपको बता दें, उन्नीस सौ तिरानवे में मंडी शहर के बीचों बीच स्थित संकन गार्डन के इर्द गिर्द इंदिरा मार्केट का निर्माण करवाया गया था। धीरे धीरे यह मार्केट शहर के मुख्य व्यवसायिक केंद्र के रूप में उभर कर सामने आई। इस मार्केट के बीचों बीच स्थित ऐतिहासिक घंटाघर से इसकी सुंदरता और ज़्यादा उभर कर सामने आई। मार्केट के बीच लोगों के बैठने के लिए काफ़ी अच्छी व्यवस्था है, जिस कारण लोग दिन भर यहाँ आते जाते रहते हैं। लेकिन समय के साथ साथ यह मार्केट अब बूढ़ी होने लगी है। ऐसे में मार्केट की शान को बचाए रखने के लिए इंदिरा मार्केट व्यापारी यूनियन और नगर परिषद ने जिला प्रशासन के पास इसे नया स्वरूप देने का सुझाव रखा था। डीसी मंडी ऋग्वेद ठाकुर ने बताया कि मार्केट को नया स्वरूप देने की कवायद शुरू कर दी है। उन्होंने बताया कि मार्केट के जीर्णोद्धार पर जितना भी पैसा खर्च होगा, उसे सीएम और सांसद के हवाले से प्राप्त किया जाएगा। इंदिरा मार्केट के बीचों बीच स्थित ऐतिहासिक घंटाघर के दिन भी अब बदलने वाले हैं, क्योंकि मार्केट को नया स्वरूप देने के साथ साथ इस ऐतिहासिक घंटाघर को सुधारने का प्रयास भी किया जा रहा है। आपको बता दें, घंटाघर के अंदर लगी मशीनरी काफी पुरानी हो चुकी है और अब यह खराब भी हुई है, जिस कारण घंटाघर की घड़ियाँ रुकी पड़ी होती हैं। इन घड़ियों की मुरम्मत के लिए कोई उचित कारीगर नहीं मिलता। ऐसे में इसके अंदर की सारी मशीनरी को बदलने का निर्णय लिया गया है ताकि आधुनिक तकनीक वाली मशीन लगाई जा सके। डीसी मंडी ऋग्वेद ठाकुर ने बताया कि इसके लिए नई मशीनरी की तलाश की जा रही है और इंदिरा मार्केट के साथ साथ इसका जीर्णोद्धार भी किया जाएगा।
इंदिरा मार्केट के बीचों बीच जो घंटाघर है उसके भी काफ़ी लोगों के द्वारा भी ये मैटर आया और कई सालों से वो घड़ी जो है वो बंद पड़ी हुई है। इसके लिए भी हमने नगर परिषद को आदेश दिए हैं कि इस पूरी जो उनकी जो उसकी जो मशीन्स है अंदर, उसी को बदल कर एक नई मशीन वहाँ पर स्थापित की जाए ताकि घड़ी भी सही तरीके से चले, प्लस वो हर घंटे में जब वो बजती थी उस तरीके की व्यवस्था फिर से यहाँ पर लागू की जाए। तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि जहाँ पर कि पूरा इंदिरा मार्केट का डेवलपमेंट भी किया जाएगा, उसके साथ ही क्लॉक टावर की भी नवीकरण करके उसको अच्छे तरीके से उसको चलाया जाएगा।
Pole Star Himachal के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही प्रदेश से जुड़ी ताज़ा जानकारी और रोचक कार्यक्रमों के लिए घंटी वाले बटन को जरूर दबाएँ और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाएँ।